नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube चैनल में। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि Civil इंजीनियर कैसे बने। तो दोस्तों, आपको पूरी जानकारी चाहिए तो ये वीडियो लास्ट तक ज़रूर देखें। डंडा स्कूल लाइफ के बाद ये शायद अभी आपको पता न चलते, लेकिन एक बार आप स्कूल पास आउट कर जाओगे तभी आपको करियर बनाने का एहसास होगा। अब ऐसे में कई सारे लोग सिविल इंजीनियरिंग करके आगे जाके सिविल इंजीनियर बनना चाहते हैं, लेकिन कई लोगों को पता नहीं होता कि आखिर एक सिविल इंजीनियर बनने के लिए क्या-क्या करना होता है, कौन सी पढ़ाई करनी होती है। सिविल इंजीनियर बनना इतना आसान नहीं है, इसके लिए आपको कड़ी मेहनत करनी होगी। अगर आप आगे जेक सिविल इंजीनियरिंग में करियर बनाना चाहते हैं, कहीं आप सिविल इंजीनियर की पढ़ाई को मजाक मजाक में लेके पढ़े और फिर आप आगे जाके आपको जॉब की कोई उम्मीद ना हो, इसलिए जो भी पढ़े अपना एक सौ परसेंट दो, तभी आप एक अच्छे इंजीनियर बनना पाओगे। सिविल इंजीनियर में आप आगे जाके बहुत ही अच्छा और बेहतर करियर बना सकते हैं अगर आप इसकी पढ़ाई मन लगाकर करें तो। चलिए आइए जान लेते हैं कि आखिर में कैसे आप कैसे सिविल इंजीनियर बन सकते हैं, इसके लिए क्या-क्या क्वालिफिकेशन चाहिए। उससे पहले जानते लेते हैं सिविल इंजीनियरिंग क्या है। आसान भाषा में कहे तो सिविल इंजीनियरिंग एक तरह का प्रोफेशनल इंजीनियरिंग कोर्स होता है, जिसकी पढ़ाई पूरी करने के बाद आप एक सिविल इंजीनियर कहलाएंगे। सिविल इंजीनियर का काम होता है डिजाइन, कंस्ट्रक्शन, रोड, बिल्डिंग, घर बनाना, बांध इत्यादि से सभी काम एक सिविल इंजीनियर करता है। उदाहरण, घर की डिजाइन कैसा होगा, रोड कैसे बनेगी, इसमें क्या-क्या सामान लगेगा इत्यादि से सारे काम एक सिविल इंजीनियर का होता हो जी की एक जिम्मेदारी वाला काम है। सिविल इंजीनियरिंग आपको दो तरह से कर सकते हैं। एक होता है डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग, जिन्हें हम जूनियर सिविल इंजीनियर भी कहते हैं, जो कि तीन साल का होता है, जो आप दसवां पास के बाद कर सकते हैं। और एक होता सीनियर सिविल इंजीनियरिंग, जो कि आप बारहवीं के बाद, जो कि पूरे चार साल का कोर्स होता है। सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री पूरी सिविल इंजीनियरिंग में डिग्री पूरी करने के बाद आप चाहते तो पोस्ट ग्रेजुएशन के लिए अप्लाई कर सकते हैं, जिसे हम मास्टर इन सिविल इंजीनियरिंग।
भी कहते हैं। सिविल इंजीनियरिंग में आपको कुछ तरह तरह के इंजीनियर विषय मिलेंगे, जैसे कि construction engineering, coastal engineering, earthquake engineering और भी कई सारे विषय हैं जैसे coastal engineering, structural engineering, construction engineering, earthquake engineering, environment engineering, forensic engineering, geotechnical engineering. Civil engineering में एडमिशन के लिए आपके पास बारहवां में साइंस सब्जेक्ट होना चाहिए, जिसमें आपके पास मैथ्स, फिजिक्स, केमिस्ट्री सब्जेक्ट से पास होना चाहिए। एक बारहवीं पास करें साइंस सब्जेक्ट से। अगर आपको सिविल इंजीनियरिंग में एडमिशन लेना है तो सबसे पहले आपको बारहवां क्लास पास करना होगा, वो भी मैथ्स, फिजिक्स और केमिस्ट्री सब्जेक्ट के साथ। इसके अलावा आपके बारह में कम से कम साठ परसेंट मार्क्स होने, तभी आप किसी भी एंट्रेंस एग्जाम के लिए योग्य होने। इसके अलावा अगर आप दसवां के बाद भी सिविल इंजीनियरिंग कर सकते हैं, जो कि पॉलिटेक्निक जैसे एंट्रेंस एग्जाम को देके कर सकते हैं। ये कुल तीन साल का होता है, यानी आप सीधा दसवीं के बाद कॉलेज में चले जाएंगे। लेकिन ये एक जूनियर सिविल इंजीनियरिंग कोर्स है जिसे हम डिप्लोमा भी कहते हैं। दो एंट्रेंस एग्जाम फॉर्म भरे और क्लियर करें। जैसे ही आप बारहवीं पास कर लेते हैं, इसके बाद आपको बीटेक एंट्रेंस एग्जाम जैसे कि आईआईटी, एआईई इत्यादि जैसे ऑल इंडिया लेवल पर एंट्रेंस एग्जाम के फॉर्म को भरे। अगर आप सिविल इंजीनियरिंग बेस्ड कॉलेज में एडमिशन लेना चाहते हैं, ध्यान रहे इन एग्जाम्स को क्लियर करना इतना आसान नहीं है। लाखों बच्चे इस एग्जाम में बैठे हैं और सिर्फ बुद्धिमान और स्मार्ट स्टूडेंट्स ही इसे क्लियर कर पाते हैं, तो आप इन एंट्रेंस एग्जाम को मजाक में न ले। इसके अलावा कई सारे ऐसे भी कॉलेज होते हैं जो स्टेट लेवल पर एंट्रेंस एग्जाम लेते हैं, तो आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। और कुछ कॉलेज बिना एंट्रेंस एग्जाम के भी डायरेक्ट कॉलेज में भर्ती कर लेते हैं डोनेशन देके, जो कि काफ़ी महंगा पड़ता है। इसलिए बेस्ट कॉलेज पाने के लिए आपको एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। एंट्रेंस एग्जाम क्लियर करने के बाद आपको काउंसलिंग करना होता है, जिसमें आपको मार्क्स और रैंक के आधार पर कॉलेज मिलता।
है। जितने अच्छे रैंक उतना ही बेस्ट कॉलेज आपको मिलेगा, जिससे आप एक अच्छे Civil इंजीनियर बन सकते हैं। काउंसलिंग के बाद आपको कॉलेज में एडमिशन लेना होगा। तीन Civil इंजीनियरिंग बैचलर डिग्री पूरी करें। जैसे ही आप कॉलेज में एडमिशन ले लेते हैं उसके बाद आपको आपको चार साल तक कॉलेज में Civil इंजीनियरिंग की पढ़ाई कराई जाती है। इसमें ही आपको बताया जाता है कैसे एक घर का मैप बनता है, कैसे आप एक डिजाइन बना सकते हैं इत्यादि। यही टाइम पे आपको Civil इंजीनियरिंग के बारे में पढ़ाया जाता है, तो आपको ध्यान से पढ़ना है और जिस भी कॉलेज में एडमिशन ले उससे अच्छे से अच्छे मार्क्स लाने हैं। अगर आपको आगे जाके वाकई में Civil इंजीनियर बनना है तो चार इंटर्नशिप करें। डिग्री करने के बाद जैसे ही Civil इंजीनियरिंग की डिग्री आप पूरी कर ले, इसके बाद इंटर्नशिप इंटर्नशिप करें ताकि आपको एक्सपीरियंस मिल जाए एक प्रोफेशनल लेवल पर Civil इंजीनियरिंग के लिए। क्योंकि अगर आप किसी भी कंपनी में Civil इंजीनियर के पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो वो आप एक्सपीरियंस के बारे में पूछता है, इसलिए ये आपके लिए बेहद ज़रूरी है कि आप डिग्री पूरी करने के बाद इंटर्नशिप करें। पाँच लाइसेंस और सर्टिफाइड के लिए अप्लाई करें। अगर आपको एक सर्टिफाइड Civil इंजीनियर बनना है और आपके इसके लिए लाइसेंस लेना है तो इससे पहले आपके पास कुछ सालों का एक्सपीरियंस होना चाहिए। इसके बाद आप एक प्रोफेशन Civil इंजीनियर के लिए लाइसेंस के लिए आपको करना होगा। जैसे ही आपको लाइसेंस मिल जाएगा तो आप एक प्रोफेशनल Civil इंजीनियर बन जाएंगे। तो इस तरह आप एक Civil इंजीनियर बन सकते हैं। अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकॉन को ज़रूर दबाएं।